जाहिर की आँख से न तमाशा करे कोई हो देखना तो दीदै दिलवा करे कोई मनसूर को हुआ लबे गोया पयाम मौत अब क्या किसी के इश्ट का दावा करे कोई मुहिपन नभी मौलाना मुहमद फखर दीन देलवी खतुब जमा है आप इहाते दरगा बख्तियार काकी में मदफून है जहां हर पल रहमत और अन्वार की बारिशें होती है आपकी कब्र जियारतगाह की हैसियत रखती है और हर वख खास और आम का हुझूम रहता है दूर दूर से यहां आने वाले मजार मुबारक पर अकीदत और मुहबत के फूल पेश करते हैं फखर जहां मौलाना फखर उस्तीन का लगब मुहबन नबी है यानि नबी से मुहबत करने वाला आपके जिन्दगी रसूल अक्रम स्लिल्लाह अलियो स्लिम के जिन्दगी के सांचे में ढली हुई थी और आप अपने रसूल से बेंदेह मुहबत किया करते थे इसलिए आपको मुहबन नबी कहा जाता था यागू तो खरमाई हज़त फखर दहलवी की विलादत 1126 हिजरी को और अंगाबाद में हुई जो जुनुबी हिन्द का मशूर शहर है नस्बी एतबार से आप खलीफ एवल हज़त अवबकर सिद्दीग रजियल्लाहु तालाहन की नसल से तालुख रखते थे शेख शहाब अद्दीन सुहर वर्दी आपके जद्दे अमजद थे वालिद बज़र्गवार हज़त निजाम अद्दीन अपने दोर के मौजद आलिम दीन और सूफी थे आपका खानदान अवद के काकोरी अलाके में रहता था वालिद मुहतरम शेख कलीम उल्लाह शाह जानाबादी के मुरीद खलीफा थे अपने मुर्शिद के हुक्म से ओधकन तश्रीफ ले गए और अवाम की रुष्ट औ हिदायत के काम में लग गए यहीं हज़त फखरुद्दीन के विलादत हुई शेख कलीम उल्लाह विलादत की खबर पाकर बहुत खुश हुए और आपको अपना रूहानी फर्जन करार देते हुए मुहम्मद फखरुद्दीन नाम रख़ा शेख कलीम उल्लाह ने फर्माया कि यह फर्जन शेहर शाजाहनाबाद को अपने नूर हिदायत से रोशन करेगा मुर्शिद की बात सो फिसद सच साबित हुई और आप से एक जमाना फैजियाब हुआ बेशमार लोगों को आप के जरी हिदायत का रास्ता मिला और अनकिंत अफराद ने आपके हाथ पर तौबा की आपकी तालिम औ तर्बियत वालिद के जेर साया हुई उनके इलावा भी आपके कुछ असातेजा थे जिन से आपने कई उलूम औ पुनून हासिल किये तफसिर औ हदिएस के साथ साथ तसूप और तिब के मौजू पर भी आपने किताबें पढ़ी अज़त फखर देहलवी ने कम उमरी में ही वालिद माजिक के हाथ पर बैयाद कर ली और खिर्के खिलाफत हासिल कर लिया आपका स्यादा तर वक्त अल्लाह की अबादत में गुजरता था ये अमल आप पोशीदा तोर पर करते थे आपको लोगों के सामने अबादत और रियाज़त करना पसंद ना था इसलिए जिकर इलाही बुलंद आवाद से करने के बजाए आहिस्ता किया करते थे लगभग तीन साल तक आपने फौज में मुलाजमत की और सिपह सालार के वहदे पर फाइज रहे इस वहदे से आपने अपने मर्जी से इस्तिफ़ा दे दिया और पूरा वक्त अल्लह के बंदों की खिद्मत में गुदारने लगे आपने अपना वक्त और अंगाबाद और दिल्ली में बसर किया आप जहां भी रहे अवाम आपकी तरफ माइल रहे क्योंकि आपके अंदर बेहद इनके सारी थी और लोगों के साथ अच्छा बरताओं किया करते थी हर शेक्स की ताजीम और तक्रीम किया करते थे बहुत ज्यादा सखी थे और जो कुछ पैसा और सामा नजर और नियाज में आता उसे लोगों में तक्सीम कर दिया करते थी मौलाना मुहमद फखरुदीन दहलवी ने कई किताबें तस्नीफ फरमाई जो तसवफ और रुहानियत के मौज़ू पर है आपने फरमाया कि जिस قदर ज्यादा हो सके अल्लह का जिकर करना चाहिए अल्लह का जिकर हर जिकर से बेहतर है आप नेक आमाल पर जोर देते थे और फरमाया करते थे कि नवाफिल, तहजद, इश्राक, तिलावत और दुरूद शरीप पढ़ने को अपने उपर लाजिम कर लो आपने फरमाया कि दुनिया आखरत की खेती है